Hi student, I am Mithlesh Pathak from kranti Guruji channel. तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए एक नया चैप्टर लेके आया हूं संस्कृत का, जिसका नाम है पंचशील-सिद्धान्ताः। ओके, तो आज आप लोग पंचशील-सिद्धान्ताः पढ़ने वाले हैं और आज इस चैप्टर को मैं कंप्लीट भी कर दूंगा। It means एक ही वीडियो में आपका एक चैप्टर कंप्लीट, ब्रेक करने की कोई जरूरत नहीं है। आते हैं, स्टार्ट करते हैं बिना आपका टाइम वेस्ट करते हुए। और ये सेवन मार्क्स आपका ये अलग से आएगा, सेवन मार्क्स श्लोक से और सेवन मार्क्स गद्य से, फोर्टीन मार्क्स आपके संस्कृत में फिक्स होने जा रहे हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। पंचशील-सिद्धान्त, पंचशीलम इति शिष्टाचार विषयकः सिद्धांतः। बच्चों, मैं आपसे कोई सजेशन देना चाहूंगा, संस्कृत को पहले ढंग से पढ़ना सीखिए। संस्कृत पढ़ना आप स्टार्ट कर लेंगे ढंग से तो याद रखिए आधी चीजें आपको ऐसे ही आ जाएंगी। कैसे, मैं आपको दिखाता हूं। मतलब समझ लीजिए कि आप कम समय में ज्यादा काम कर पाएंगे, पूरा नंबर लाएंगे। देखिए, पंचशीलम इति शिष्टाचार विषयकः सिद्धांत। पंचशील यह शिष्टाचार, देखिए जैसे लिखा है वैसे आप पढ़ते जाएं, जैसे लिखा है वैसे सेम। पंचशील क्या है? पंचशील शिष्टाचार के विषय का सिद्धांत है। ये क्या लिखा है? पंचशीलम इति, पंचशील यह, पंचशील लिखा है ना, तो पंचशील यह शिष्टाचार देखिए स्पष्ट लिखा है, विषयः विषय का, सिद्धांत सिद्धांत है। तो क्या हो जाएगा? पंचशील, पंचशील शिष्टाचार, पंचशील शिष्टाचार विषय से संबंधित सिद्धांत है। पंचशील शिष्टाचार विषय से संबंधित सिद्धांत है। ओके, तो कुछ भी याद नहीं करना है आपको। पंचशीलमिति या पंचशील शिष्टाचार विषय शिष्टाचार के विषय का सिद्धांत सिद्धांत है। महात्मा गौतम बुद्ध एतान पंचा अपि सिद्धांतानां पंचशीलम इति नाम्ना स्वशिष्याणां शास्ति स्म। महात्मा गौतम बुद्ध, महात्मा गौतम बुद्ध ने एतान, एतान इन कर महात्मा गौतम बुद्ध ने इन, इन मतलब पंचशील की बात हो रही है। महात्मा गौतम बुद्ध ने एतान इन पंचापि, पंच मतलब क्या होता है? पांच, पंच मीन्स क्या होता है? पांच, और अपि मीन्स क्या हो जाएगा? भी। ओके, क्या हो जाएगा? भी। मतलब महात्मा गौतम बुद्ध ने इसे पंचापि सिद्धांतानाम, इन पांच सिद्धांतों को, और महात्मा गौतम बुद्ध ने इन पांच सिद्धांतों को पंचशीलम इति, पंचशील इस नामना, नाम से, स्व, स्व मीन्स होता है स्टूडेंट्स अपना, स्व मीन्स क्या होता है? अपना, शिष्यानाम अपने शिष्यों को, शास्ति स्म, शास्ति स्म मीन्स होता है उपदेश देना। मीन्स क्या हो गया? महात्मा गौतम बुद्ध एतान पंचा अपि सिद्धांतान पंचशीलम इति नामना स्वशिष्यानाम शास्ति स्म। महात्मा गौतम बुद्ध ने इन पांच सिद्धांतों को पंचशील के नाम से अपने शिष्यों को उपदेश दिया। अत एव अयम शब्दः अधुना अपि तथैव स्वीकृतः। अत एवायाम शब्दः, अत एव, अत मतलब अतः, अतः मीन्स क्या होता है? इसलिए, एव अयम, अयम मीन्स ये, शब्द शब्द, अधुना अपि आज भी, तथैव वैसे ही, स्वीकृतः स्वीकार किए जाते हैं। इसलिए ये शब्द आज भी वैसे ही स्वीकार किए जाते हैं। इमे सिद्धांता क्रमेण एव सन्ति, ये सिद्धांत क्रम से इस प्रकार से हैं। ये सिद्धांत क्रमेण मतलब क्रम से, एव इस प्रकार से, संति हैं। ये सिद्धांत क्रम से इस प्रकार से हैं। देखिए कौन कौन सा है। पहला है फर्स्ट नंबर अहिंसा। पंचशील के पांच सिद्धांत कौन सा है? पहला अहिंसा है। अहिंसा मीन्स क्या होता है? अहिंसा मीन्स होता है हिंसा ना करना। सत्यम सच बोलना। तीसरा असत्यम, असत्यम मीन्स होता है चोरी ना करना। चौथा अप्रमाद, अप्रमाद मीन्स होता है प्रमाद ना करना, गलत काम ना करना, आलस्य ना करना, ये सब होता है। ब्रह्मचर्यम, पांचवा क्या है? ब्रह्मचर्य इति। ये है पांच सिद्धांत पंचशील के, ठीक है। तो इन पांचों को हम लोग एक बार देखते हैं, ध्यान दीजिएगा। पंचशीलम इति शिष्टाचार विषय क्या सिद्धांत? पंचशील या शिष्टाचार के विषय का सिद्धांत है। महात्मा गौतम बुद्ध एतान पंचापि सिद्धांतान पंचशीलम इति नामना स्वशिष्यानां शास्ति स्म। महात्मा गौतम बुद्ध ने इन पांच सिद्धांतों को पंचशील के नाम से अपने शिष्यों को उपदेश दिया। अतएवायाम शब्द अधुनापि तथैव स्वीकृतः, इसलिए ये शब्द आज भी वैसे ही स्वीकार किए जाते हैं। इमे सिद्धांता क्रमेण एव सन्ति, ये सिद्धांत क्रम से इस प्रकार से हैं। पहला सत, पहला लिखा है अहिंसा, दूसरा सच बोलना, तीसरा सत्यम अर्थात चोरी ना करना, चौथा अप्रमाद, अप्रमाद मीन्स होता है गलत काम ना करना या प्रमाद ना करना, और पांचवा है ब्रह्मचर्य। ओके, तो इस तरह से आपका ये पहला गद्य का पैसेज तैयार हो चुका है। फर्स्ट गद्य हमारा तैयार हो गया, गद्य फर्स्ट। गद्य सेकंड पे अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं।
सेकंड गद्य को देखिए, बौद्ध युगे इमे सिद्धांतानां व्यक्तिगत जीवनस्य अभ्युत्थानायां प्रयुक्तम आसन। बौद्ध युगे, बौद्ध युगे मीन्स बौद्ध युग में, इमे सिद्धांताः ये सिद्धांत, व्यक्तिगत जीवनस्य व्यक्तिगत जीवन के, ठीक है, बौद्ध युगे बौद्ध युग में, इमे सिद्धांताः ये सिद्धांत, व्यक्तिगत मतलब व्यक्तिगत, जीवनस्य जीवन के, अभ्युत्थानाय, उत्थानाय मीन्स होता है उत्थान, उत्थान मीन्स होता है स्टूडेंट उन्नति, उन्नति के लिए प्रयुक्ता प्रयोग आसन होता था। कर बौद्ध युग में ये सिद्धांत व्यक्तिगत जीवन के उत्थान के लिए प्रयोग होता था। बौद्ध काल में ये सिद्धांत व्यक्तिगत जीवन के उन्नति के लिए प्रयोग किए जाते थे या प्रयोग होता था। परम अद्य, परम मीन्स लेकिन, अद्य मीन्स आज, लेकिन आज, इमे ये सिद्धांतान सिद्धांत, राष्ट्राणाम राष्ट्रों के, परस्परम परस्पर मीन्स आपस में, मैत्री, मैत्री मीन्स मित्रता के लिए, सहयोग कारणानि, सहयोग मीन्स सहयोग, कारणानि मीन्स करने के लिए। अब ध्यान दीजिएगा, कर लेकिन आज ये सिद्धांत राष्ट्रों के आपसी मित्रता के लिए, सहयोग के लिए, सहयोग कारणानि मतलब सहयोग करने के लिए, विश्व बंधुत्व किसके लिए, विश्व बंधुत्व मीन्स होता है भाईचारा के लिए, भाईचारा के लिए। आगे लिखा है विश्व शांति च, च मीन्स और, और विश्व शांति के, विश्व शांति के साधनानि साधन, संति, संति मीन्स होता है है। अब एक साथ देखिए, कहा जा रहा है कि बौद्ध युग में ये सिद्धांत व्यक्तिगत जीवन की उन्नति के लिए प्रयोग होता था, लेकिन आज ये सिद्धांत राष्ट्रों के आपसी मित्रता के लिए, सहयोग के लिए, सहयोग करने के लिए, भाईचारा के लिए और विश्व शांति के साधन के रूप में। समझ में आ रहा है? आइए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्र नायकस्य, राष्ट्र नायक के श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय, श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय के प्रधानमंत्रित्व काले, प्रधानमंत्रित्व काल में या प्रधानमंत्रित्व समय में या जब वो प्रधानमंत्री थे तब, चीन देशेन, चीन देश के, सह साथ, भारतस्य भारत की, मैत्री मित्रता, पंचशील सिद्धांतान, पंचशील के सिद्धांत पर अधिकृत्य स्वीकार की गई थी। अधिकृत मीन्स स्वीकार की गई थी। अब एक साथ देखिए, राष्ट्रनायक श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय के प्रधानमंत्रित्व काल में चीन देश के साथ भारत की मित्रता पंचशील के सिद्धांत पर स्वीकार की गई थी। यतो ही, यतो मीन्स होता है बच्चों क्योंकि, यतो मीन्स क्या होता है क्योंकि, यतो क्योंकि, उभावपि, उभावपि मतलब दोनों, क्योंकि दोनों, देशौ देश, बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म में निष्ठावंतौ निष्ठा रखते थे, विश्वास रखते थे, क्योंकि दोनों देश बौद्ध धर्म में विश्वास रखते थे। आधुनिके जगति पंचशील सिद्धांतानां नवीनं राजनीतिकं स्वरूपं गृहीतवन्तः एवं च व्यवस्थितः। आधुनिके जगति, आधुनिक जगत में, आधुनिक संसार में पंचशील सिद्धांताः, पंचशील सिद्धांत, नवीनम नए, राजनीतिकम राजनीतिक, स्वरूपम स्वरूप को गृहीतवन्तः ग्रहण कर चुका है, एवं च और जो व्यवस्थितः व्यवस्थित है। कहा जा रहा है कि यतो ही उभावपि देशो बौद्ध धर्म में निष्ठावंतो, क्योंकि दोनों देश बौद्ध धर्म में विश्वास रखते थे। आधुनिक जगति, आधुनिक जगत में, संसार में पंचशील सिद्धांत नए राजनीतिक स्वरूप में स्वरूप को गृत्वंत मतलब ग्रहण कर चुका है, एवं च व्यवस्थितः जो व्यवस्थित रूप से इस प्रकार से है, जो व्यवस्थित रूप में इस प्रकार से है। अब देखते हैं यहां से लेके यहां तक एक बार रिवाइज करते हैं। बौद्धिके इमे सिद्धांताः व्यक्तिगत जीवनस्य अभ्युत्थानाय प्रयुक्ता आसन्। बौद्ध युग में ये सिद्धांत व्यक्तिगत जीवन के उत्थान के लिए प्रयोग होता था। परम अद्य इमे सिद्धांता राष्ट्राणां परस्परं मैत्री सहयोग कारणानि विश्वबंधुत्वस्य विश्व शांतिश्च साधनानि सन्ति। लेकिन आज ये सिद्धांत राष्ट्रों के अर्थात देशों के आपसी मित्रता के लिए, सहयोग करने के लिए, भाईचारा के लिए और विश्व शांति के साधन हैं। राष्ट्रनायकस्य श्री जवाहर लाल नेहरू महोदयस्य प्रधानमंत्रित्व काले चीन देशेन सह भारतस्य मैत्री पंचशील सिद्धांतान अधिकृत्य एव अभवत्। राष्ट्रनायक श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय के प्रधानमंत्रित्व काल में चीन देश के साथ भारत की मित्रता पंचशील के सिद्धांत पर ही स्वीकार की गई है। यतो ही उभयावपि देशो बौद्ध धर्म में निष्ठावंतौ, क्योंकि दोनों देश बौद्ध धर्म में विश्वास रखते हैं। आधुनिक जगति पंचशील सिद्धांतानां नवीनं राजनीतिकं स्वरूपं गृहीतवन्तः।
आधुनिक संसार में पंच सिद्धांत नए राजनीतिक स्वरूप को ग्रहण कर चुका है, जो एवं च व्यवस्थित, जो व्यवस्थित रूप में इस प्रकार से है। ओके, तो स्टूडेंट इस प्रकार से पंचशील सिद्धांत चैप्टर का दूसरा पार्ट भी हमने कंप्लीट कर लिया। आते हैं नंबर थर्ड पे। अब देखिए कहा गया था ना जो व्यवस्थित रूप में इस प्रकार से है, किस प्रकार से है, कौन कौन सा है, हम ये देखते हैं। नंबर फर्स्ट, पहला है हमारा किम अपि राष्ट्रम कस्य चानस्य राष्ट्रस्य आंतरिकेषु विषयेषु कीदृशीमपि व्याघातं न करिष्यति। किम अपि कोई भी, राष्ट्रम राष्ट्र देश, कस्य च अनस्य दूसरे, राष्ट्रस्य राष्ट्र के, आंतरिकेषु आंतरिक, विषयेषु मामलों में, कीदृशीमपि किसी प्रकार का भी, व्याघातम हस्तक्षेप ना नहीं करिष्यति करेगा। होगा कोई भी राष्ट्र किसी दूसरे राष्ट्र के आंतरिक मामलों में किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करेगा। पहला नियम बना कि कोई भी देश किसी दूसरे देश के आंतरिक मामलों में किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करेगा। प्रत्येक सेकेंड दूसरा नियम क्या बना, प्रत्येक राष्ट्रम परस्परम प्रभुसत्तां प्रादेशिक अखंडताश्च सम्मानिशति। दूसरा नियम बना कि प्रत्येक मीन्स प्रत्येक, राष्ट्रम देश, परस्पर आपस में, प्रभुसत्ता मीन्स प्रभुसत्ता तथा प्रादेशिक अखंडता, च लिखा है ना, च मीन्स होता है तथा या और, तथा प्रादेशिक अखंडता का क्या करेगा, सम्मान्यसति। सम्मान्यसति मीन्स होता है सम्मान करना, सम्मान्यसति सम्मान करना, अर्थात प्रत्येक राष्ट्र आपस में, प्रत्येक राष्ट्रम प्रत्येक राष्ट्र आपस में प्रभुसत्ता का और प्रादेशिक अखंडता का सम्मान करेगा। तीसरा नियम बना कि प्रत्येक राष्ट्रम परस्परम समानतम व्यवहरिष्यति। तीसरा नियम बना कि प्रत्येक राष्ट्र परस्पर मीन्स आपस में समानताम समानता का व्यवहारिष्यति मतलब व्यवहार करेगा। प्रत्येक राष्ट्र आपस में समानता का व्यवहार करेगा। यह तीसरा नियम बना। चौथा नियम क्या बना, किम अपि राष्ट्रम अपरेण नाकर्षन्ते। ध्यान दीजिए, चौथा नियम बना कि किम अपि कोई भी, राष्ट्रम राष्ट्र, अपरेण दूसरे राष्ट्र पर नाकर्षन्ते आक्रमण नहीं करेगा। मतलब कोई भी देश किसी दूसरे देश पर आक्रमण नहीं करेगा, उसे अर्थात उसे भयभीत नहीं करेगा। क्लियर है? तीसरा नियम क्या बना, कोई भी राष्ट्र दूसरे राष्ट्र से भयभीत नहीं होगा या दूसरे राष्ट्र पर आक्रमण नहीं करेगा।
पांचवा नियम बना कि स्वराण्यपि राष्ट्राणि मिथः स्वाम स्वाम प्रभुसत्तां शांत्या रक्षिष्यन्ति। स्वराणापि मतलब सभी, सर्व मतलब क्या होता है? सभी, राष्ट्राणि देश, मिथः आपस में, स्वाम स्वाम अपनी अपनी, प्रभुसत्ता प्रभुसत्ता का, शांत्याय शांति की, रक्षिष्यन्ति रक्षा करेंगे। मतलब सभी देश आपस में अपनी अपनी प्रभुसत्ता और शांति की रक्षा करेंगे। ये पांच नियम बना किससे? पंचशील सिद्धांत से वर्तमान में। आइए देखते हैं पहला नियम क्या था। किमपि राष्ट्रम कस्य चान्यस्य राष्ट्रस्य आंतरिकेषु विषयेषु कीदृशमपि व्याघातं न करिष्यति। कोई भी देश किसी दूसरे देश के आंतरिक मामलों में किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करेगा। दूसरा नियम बना प्रत्येकम राष्ट्रम परस्परम प्रभुसत्तां प्रादेशिक अखंडताश्च समानसति। प्रत्येक राष्ट्र आपस में प्रभुसत्ता का और प्रादेशिक अखंडता का सम्मान करेगा। तीसरा नियम बना प्रत्येक राष्ट्रम परस्परम समानतां व्यवहरति। प्रत्येक राष्ट्र आपस में समानता का व्यवहार करेगा। चौथा नियम बना किम अपि राष्ट्रम अपरेण नाकर्षन्ते। कोई भी राष्ट्र दूसरे राष्ट्र पर आक्रमण नहीं करेगा या उसे भयभीत नहीं करेगा, डराएगा नहीं। पांचवा नियम बना स्वारण्यपि राष्ट्राणि मिथः स्वाम स्वाम प्रभुसत्तां शांत्यां रक्षिष्यन्ति। सभी देश आपस में अपनी अपनी प्रभुसत्ता और शांति की रक्षा करेंगे। इसका कंक्लूजन क्या निकला? विश्वस्य यानि राष्ट्राणि शांतिमिच्छन्ति तानि इमान नियमान अंगीकृत्यं पर राष्ट्र ही स्वाधम स्वमैत्री भावं दृढ़ीकुर्वन्ति। विश्वस्य मीन्स विश्व के, यानि जो, राष्ट्राणि देश, शांतिम शांति की, इच्छन्ति इच्छा रखते हैं। विश्व के जो भी राष्ट्र शांति की इच्छा रखते हैं, तानि तब, ईमान इन, नियमान नियमों को, अंगीकृत करके, अंगीकृत मतलब स्वीकार करके, पर पर मतलब पराया, दूसरे, राष्ट्र राष्ट्र के साथ, दूसरे राष्ट्र के साथ, दूसरे देश के साथ अपने मित्रता के भाव को, स्व मैत्री, स्व मतलब अपने, मैत्री मीन्स मित्रता के, भावम भावना को, दृढ़ मतलब दृढ़, दृढ़ मतलब मजबूत, कुर्वन्ति करते हैं। मीन्स विश्व के जो भी देश शांति की इच्छा रखते हैं तब इन नियमों को स्वीकार करके दूसरे देश के साथ अपने मित्रता के भाव को दृढ़ करते हैं या मजबूत करते हैं। इस प्रकार से आप सभी का ये पंचशील चैप्टर कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो सुभाषित रत्नानी आपको मिल गया, पंचशील सिद्धांत भी आपको मिल गया, और आगे आपको धीरे धीरे करके पूरा संस्कृत मैं कंप्लीट करा दूंगा। ओके, जो भी आपको प्रॉब्लम हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं। जो भी आपको लगता है कि सर हमें यहाँ पे नहीं समझ में आया, आप कमेंट करेंगे, उसे दोबारा बेहतर करने का प्रयास किया जाएगा। और जितने भी स्टूडेंट इस चैनल से जुड़े हुए हैं या जो नए विद्यार्थी जो पहली बार इसे देख रहे हैं, वे सभी विद्यार्थी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। ओके स्टूडेंट्स, मैं चलता हूं, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बहुत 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 धन्यवाद।